प्रवाज़ वेल्कम डू पाकिस्टानी प्रोजरी एक्शेंज तो कैसे आप सब मेरा नम वजहत है मैं हूं बश्चिर्स आज की वीडियो काफी जादे इंट्रेस्टिंग इसम क्यों ने लगी है तो सीधा वीडियो के टाइडल के आप पर आते हैं तो वीडियो के टाइडल वर्सिस डेली एडुकेशन फुल कंपारिशन एंबस मतलब आज हम ऐसे दो मतलब स्टेट्स बोलो इनको जहां एक तरह के हां उनको कंपार करने लगे हैं उनके एडुकेशन सिस्टम को जो के मतलब इंडिया में रिच स्टेट से एक किसम को बोलो मुंबाई के बाद जीड विर्दी और मुंबाई हमारे देश इंडिया के दो सबसे खास इसे हैं और इसलिए यह होने वाली हर चीज हमारे पूरी देश पर असर करती है जहां डेली इंडिया का अज यहां देश का फास हैं और आज के वीडियो में तो बडे देश के एजुकेशन से रिलेटेट पा डेली इंडिया की कैपिटल टेरिटरी है ये देश का एक मैसिव मेट्रोपॉलिटन एरिया है जो कंट्री के नॉर्थ में बसा है डेली रेटफोट कुतुब मिनार इंडिया गेट जिसे टुरिस्ट अट्रैक्शन के लिए तो फेमस है ही पर यहां एजूकेशन भी कुछ कम देली 1,484 km2 में फैला है और यहां की संख्या 2.1 क्रोड के करीब है वहीं मुंबई महराष्ट्र में बसी एक खास सिटी है ये इंडिया का फानाशल हब कहला है ये इंडिया का फानाशल हब कहला है मुंबई नमर ऑफ मिलिनर्स या वर्ल हेरिटेट साइज के अलावा अप हाथ कंप्लीट होता है गवर्मेंट और गली का एडिकेशन डिपार्टमेंट डेली में एडिकेशनल अफेर्स का जिम्दार है इनहीं के ऊपर घली का एडिकेशनल सिस्टम निर्भर करता है आटी राइट टू एडिकेशन के तहत यहां बच्छों का छई साल से 14 साल तक educated होना कंपसरी है यहां हार private schools 25% seats under privilege students के लिए reserve की गई है tertiary education को directorate of higher education के द्वारा administrator किया जाता है Delhi में schools government या private sectors के द्वारा चलाई जाती है और यह इन तीन बोट से जुड़े होते हैं council for the Indian school certificate examinations CISCE Central Board of Secondary Education CVSE scene or national institute of open schooling यानी N9 OS वही Mumbai में तीन तरीके के schools है public school private school और colleges इन में से जर्दर school maharashtra state board of education के अंदर आती है हां मतलब कि माराटर बोट हो गया है यानी secondary school certificate English और मराठी मुंबई education की दो main languages है मुंबए में से प्राइवी इजुकेशन की दो main languages है मुंबए में international schools में students काफी कम होते हैं और इसलिए यह student teacher ratio perfect होता है मुंबए में भी RTE system poor students के लिए मौजूद है three number of schools डेली में कुल 5,755 schools है डेली में government school data पर नज़र जादे यहां 55,000 teachers यानी इंडिया में teachers enough नहीं है वही Mumbai में total 1588 colleges और 3916 schools है अब teachers की counting बताना यह अब अब बराबर हो गए लिए मुम्मे में वे फ्रोफेशनल teachers की जरूरत है number four literacy rate डेली में total literacy rate 86.21 percent है जिसमे 90.94 percent male or 80.76 percent female literacy rate है वह यह बात अगर Mumbai की कहरे तो मुम्मे में total literacy rate 89.73 percent है थोड़ा सब्सक्राइब जिसमे 92.56 percent male और 86.39 percent male अगर अगर बच्छिया है number five universities compared Delhi में काई खास universities and institutes है जैसे Ambedkar University, Delhi Technology University, Guru Gobind Singh Indra Pasta University और भी काई सारी पर हम बात करेंगे Delhi University की और साथ ही हम इसे University of Mumbai से compare करेंगे University of Delhi की शुरुआत 1922 में हुई थी यानी से बंद करकु 99 years हो चुके है यहां के Chancellor India के Vice President है और Vice Chancellor PC Joshi है यहां 23,034 students है अगर notable alumni की बात करें तो University of Delhi से निकलने वाले students में हमारे Prime Minister Shree Narendra Modi भी शामल है इसके अलावा भी यहां से कई politicians पर्टकर निकले है जैसे अरुन जैतली, Vijay Keshav Gokhale, और भी कई सारे, cinema industry के stars जैसे अमिताब बच्छन, शारुख खान, मनोज बाजपाई, यूमा खुरेशी, शुषान सेंग राजपूथ, श्रिया सारां, और Greenist University और Delhi से कई प्रिशनलेटी वी थी है वहीं मुंब़े में वैसे तो एंडिया की कुछ टॉप यूनियार था सुषान अग्यार था सुषान इसकी शिरौट आच से 163 यह पहले, 1857 में हुई थी इसके Chancellor Governor of Maharashtra और Vice Chancellor Sohash Padnekar यहा Students 7,579 है University of Mumbai दुनिया के कुछ सबसे बड़ी उनिवसिटीज में से एक है और यहां से पढ़ कर निकलने वालों के नाम आपको हैरान कर देंगे University of Mumbai से पढ़ाई हासिल कर निकलने वाली पस्नालिटीज कुछ इस तरह है अनिल Ambani, Mukesh Ambani, Neeta Ambani, Prahal Bajaj, Aishwarya Rai, Ajay Devrin, Anir Kapoor, Dada Sahib Falkyar, Devine, Kareena Kapoor, Kadir Khan, Madhuri Dixit, Priyanka Chopra, और भी काई ऐसे विशू नाम है इसमें तो बॉलिवोड स्टार लादीज है तो दोस्तों आप अगला वीडियो किस टॉपिक पर देखना जाए है अरिजिनल वीडियो का लिंक आप लोगो को मिलें तोस्तों आप है बस दॉट्र में तेखर का था बस दॉट्र स्टूड़न वह जाए थे बहुत देली में और उतर स्टूल जाए थे और ये ज्यादा पुरानी उनिवर्स्टी थी मतलब जो मॉंबाई की दी और इतर बॉलिवोड भरा था और उतर पॉलिटिशन बरे में थे फर्क देखा तिन्हें से हाँ देली में पॉलिटिशन बरे में थे और उतर बॉलिवोड की नगरी है तो जाहर बात है मतलब शायद उसने किया लेकिन वह शारोगान का बेटा मेरे गाल में बाहर होता है मैंने सुना दर अच्छा उसने बाहर स्टूड़ी किया सारी जाबाद और बकाया जो और पाता है और मुबाशी जो इनका लेटरेसी रेट था और सुशान सिंग राजबू तो जो बता हुजा वो टॉपर रहे है बिलकुल उनका इतना माइंड था कि मतलब और फिर भी वह उन पर क्या नाम लगा था कि उनने साइड मतलब टॉपर बंदा किया सकता है उसका माइंड इतना बंधा बहुं। बहुत हैं राज जो अन surface से ना इंग ओ आपने लेटरेसी रेट उनका ममई अंज पर कि छेया हुझ पर कंसे ने पर और ढूहर कि पर कुलेमें तो गाकशन से काए तिचर मतलब उसका मैं नहीं पता देली के फट हैंए नहीं पता है नहीं पता है नहीं पता है उनने रहा जो ब्राविल गान्दी वोग अब मतलब देली के बात ऑठ उरिया। तो गैस आप बताएं आप मेंसे कौन-कौन डेली से बिलाउंग करता है और कौन-कौन मुबाई से बिलाउंग करता है? ते हमें comment section लाजी है सुझते है कि कौन सा best हाँ और कोल मतलब किस को मतलब कौन सी education system जाधा पसा था वो पहले को बोर्डे, फो किस ज्यादा मुशकेल है, दिली का या, मुम्भैं का? मतलब तॉन सा मुशकेल है? एक्सान मतलब जो हो मुटा है, बोर्ड या, मुभष की दिली, खोन सा मुषकिल है? So guys, इतरी वीडियो खेतम करते हैं, अपना बहुत बहुत जादे हैं, है लखना तरह है, जार बाइ!